Hello everyone, today's topic elbow joint lateral projection. Elbow joint की Lateral projection कैसे करी जाती है। लास्ट वीडियो हमने जो बताए थे कि एपी व्यू आपको कैसे करना है, जो आज के हमारा पॉइंट है वह है Lateral projection कैसे करें। सबसे पहले Lateral projection करते समय जो हमारा कैसेट का साइज होना चाहिए वह क्या होना चाहिए, उसमें आपका 18 बाई 24 सेंटीमीटर ये आपकी डीआर सिस्टम पे और सीआर सिस्टम पे यूज होती है। अगर हम इसे इंच में कन्वर्ट करेंगे तो 8 बाई 10 इंच की कैसेट का आपको Elbow joint का Lateral projection करते समय यूज करना है। इसके साथ anatomy of elbow joint lateral view, lateral view की एनाटॉमी क्या होगी, आपके सामने दो इमेज है, फर्स्ट इमेज सेकंड इमेज। यहाँ से सबसे पहले ये आपका ह्यूमरस बोन है। अगर हम बात करेंगे रेडियस है, अल्ना है, इसके साथ साथ क्रोनेट प्रोसेस है, कैपिचुलम है, इसके साथ ओलिक्रोन प्रोसेस है, एपिकॉन्डिल है। इस एपिकॉन्डिल का रोल है जो ये अभी आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो आप जो लेटरल एपिकॉन्डिल है इसे आप ध्यान से देख लीजिए, इसके आप नोट्स बना लीजिए जिससे कि क्या हो आपके लिए बहुत ईजी हो जाए। पोजिशनिंग की बात करें, Lateral projection में जो पेशेंट की पोजीशनिंग होनी चाहिए क्या होनी चाहिए, पेशेंट और कैसेट की position. The patient is seated alongside the table with the affected side nearest to the table. सबसे पहले क्या करना है, पेशेंट को टेबल के जस्ट अलोंगसाइड बिठाना। उसके बाद क्या करना है आपको, जो उनके जिस पार्ट में जैसे राइट में या लेफ्ट में इंजरी है उन्हें टेबल के कांटेक्ट में होना चाहिए। हम इसे इमेज के थ्रू समझाते हैं। ये हमारी एक एक्सरे ट्यूब है, ये हमारा एक एक्सरे टेबल है और ये एक्सरे टेबल के नीचे का पार्ट हो गया जो पूरा का पूरा स्टैंड होता है। यहाँ पे एक्सरे टेबल के जस्ट बगल में आपको चेयर रखनी है, जैसे ये चेयर की डायरेक्शन है, और पेशेंट को चेयर पे जस्ट अगर उनके राइट साइड में तो राइट साइड टेबल के कांटेक्ट में होना चाहिए, और अगर लेफ्ट पार्ट में है तो चेयर की जो डायरेक्शन होगी पूरी की पूरी अपोजिट होगी। अपोजिट से रिगार्डिंग चेयर को पूरा घुमा देंगे और उनका लेफ्ट वाला पार्ट जिसमें इंजरी है वो आपके जो एक्सरे टेबल कोच है इसके ऊपर पूरा का पूरा पार्ट आएगा। अभी अगर उनके राइट में है तो राइट वाला पार्ट जो भी नियरेस्ट है टेबल वो आपकी चेयर बगल में रहेगी। इसके साथ एक्सरे ट्यूब है, एक्सरे ट्यूब की पूरी की पूरी वर्टिकल डायरेक्शन रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, सबसे पहले क्या करना है, एल्बो को फ्लेक्स करना है 90 डिग्री का। यहाँ से एल्बो को 90 डिग्री का फ्लेक्स करना है। इसमें क्या करना है, जो आपका हैंड का जो पाम है इसे रोटेट करना है 90 डिग्री से टेबल टॉप से। जैसे कि यहाँ पे एल्बो को फ्लेक्स कराया गया और 90 डिग्री का आपको टेबल टॉप से ये पूरा का पूरा 90 डिग्री का आपका पूरा का पूरा रोटेट करना है। इसके बाद शोल्डर है, Elbow joint है, रिस्ट जॉइंट है और जितनी फिंगर है, इसका मिडल पार्ट पूरा का पूरा आपके कैसेट के कांटेक्ट में हो और इसके साथ साथ ये सेम लेवल पे हो, एक ही समांतर दूरी पे हो, ये अप डाउन किसी भी हालत में नहीं होना चाहिए। आपको यह सुनिश्चित करना है कि जो आपका मीडियल एस्पेक्ट है, जितना मीडियल एस्पेक्ट है इंटायर लिम्ब, जब तक कि लिम्ब ये जो फिनिश नहीं होता, ख़त्म नहीं होता, ये पूरा का पूरा आपके टेबल टॉप के कॉन्टेक्ट में हो। देन आपको इस पोजीशनिंग के बाद जो भी कैसेट है, कैसेट को Elbow joint के अंडर की साइड ले जाना है और आपको यह कोशिश करनी है कि जो lateral epicondyle and medial epicondyle है, ये जो कैसेट है, कैसेट के सेंटर पॉइंट में रहे और इसके साथ साथ फोर आर्म पूरा का पूरा आपका टेबल टॉप के पैरेलल रहे। यहाँ पे आपको एक पॉइंट और कर सकते हैं, सैंडबैग का यूज कर सकते हैं। सैंडबैग का यूज आप जो भी आपकी ह्यूमरस बोन है, जैसे कि यहाँ पे आप सैंडबैग का यूज़ देखेंगे, ह्यूमरस बोन के पास आपको सैंडबैग का यूज करना है। ये सैंडबैग का एक इमेज हमने शो कर दिया है और दूसरा इमेज सैंडबैग का ये रहा। नेक्स्ट पॉइंट, जो फोकल फिल्म डिस्टेंस है, ffd होनी चाहिए। ffd क्या होनी चाहिए? तो अगर आप वर्टिकल रे कर रहे हैं, वर्टिकल रे यूज, तो उसमें जो ffd होनी चाहिए ये 40 इंच की होनी चाहिए। और ये अगर हम डिस्टेंस की बात करें, डिस्टेंस में 100 सेंटीमीटर अगर इसे कन्वर्ट करते हैं इंच में, तो ये 40 इंच की आपकी पूरी की पूरी ffd होनी चाहिए। एक्सरे ट्यूब से टेबल टॉप के डिस्टेंस के बीच की दूरी, ये वर्टिकल रे होती है। अगर हम ऊपर से रे करते हैं ये वर्टिकल रे है। अगर हम सेंटर से रे करते हैं तो ये होती है हमारी हॉरिजॉन्टल रे और ये होती है हमारी वर्टिकल रे। नेक्स्ट पॉइंट है फैक्टर कितना देना चाहिए, सबसे बड़ा क्वेश्चन। सबसे पहले हम अगर किसी भी 800 या 500 मशीन पे वर्क करते हैं तो हमें फैक्टर कितना रखना चाहिए। तो आपके सामने के वी पी एम एस लिखा है, लेकिन आप सब जहाँ पे डायग्नोस्टिक में वर्क कर रहे हैं या किसी हॉस्पिटल में वर्क कर रहे हैं तो जो भी पेशेंट आते हैं उनके थिकनेस अकॉर्डिंग आप एक फैक्टर सेट कर सकते हैं। हमने एक यहाँ पे आइडिया लिख दिया है कि फोर्टी टू सिक्सटी फाइव में K V P and four to fourteen के बीच में आपको एम एस का यूज करना है। यहाँ पे नॉर्मल में हमने एट हंड्रेड एम ए की मशीन का लिखा हुआ है, 55 आपका के वी पी और एम एस का यूज होगा टैंक का। आफ्टर देन जो डायरेक्शन एंड सेंटरिंग पॉइंट होनी चाहिए वह कितनी होनी चाहिए, तो इसकी कलर चेंज कर दे रहे एक बार। सबसे पहले जो डायरेक्शन होनी चाहिए आपकी कहाँ पे होनी चाहिए, तो the vertical ray centre over the lateral epicondyle of the humerus. जो ह्यूमरस का लेटरल एपिकॉन्डिल है यहाँ पे इसकी ये पूरी की पूरी डायरेक्शन होनी चाहिए और क्या होनी चाहिए, ये पूरी की पूरी वर्टिकल रे में यूज होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा जो इसेंशियल इमेज करेक्टरिस्टिक है, इसेंशियल इमेज करेक्टरिस्टिक में क्या क्या यूज होंगे, तो सबसे पहले जो आपका जॉइंट स्पेस है वो पूरा का पूरा क्लियर आना चाहिए, वो 90 डिग्री के कोण पर होना चाहिए। इसके साथ साथ क्या होना चाहिए, आपका मीडियल एपिकॉन्डिल एंड जो लेटरल एपिकॉन्डिल है ये दोनों एक दूसरे के ऊपर सुपरपोज्ड होना चाहिए। और आपको यह आपको सुनिश्चित करना है, डेमोन्स्ट्रेट करना है कि आपका जो डिस्टल थर्ड ऑफ ह्यूमरस है एंड इसके साथ साथ जो proximal third of radius and ulna का है, ये पूरा का पूरा आपका क्लियर आना चाहिए। ये आपकी पूरी की पूरी इसेंशियल इमेज करेक्टरिस्टिक है। आपको रेडियोलॉजिकल कंसिडरेशन में क्या करना है, अलारा का प्रिंसिपल का यूज करना है, जैसे कि इसका जो मतलब होता है as low as reasonably achievable. यहाँ पे टी डी एस है, टी से टाइम, डी से डिस्टेंस, एस से शील्डिंग। टाइम को कम से कम रखना है, टाइम अगर मिनिमम हो जो एम एस हमारा होता है कम से कम रखिए। डिस्टेंस को जितना मेंटेन कर सकते हैं उतना मेंटेन करिए, और यहाँ पे जो शील्डिंग है शील्डिंग का यूज ज़रूर करिए। यहाँ पे एक और पॉइंट आता है, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे जब हमने ये समझाए थे, यहाँ पे जब ffd का यू हम यूज कर रहे हैं तो ffd के यूज में हम यहाँ पे 40 इंच है तो 40 इंच से लेके हम यहाँ पे 36 भी कर सकते हैं और यहाँ पे हम 38 इंच का भी कर सकते हैं। सवाल यह आता है कि हमें पता कैसे चले, तो जब आप एक्सरे ट्यूब का यूज़ करते हैं तो जो अपर तक जहाँ पे एंड होता है और जहाँ पे इसका जो आपके टेबल कोच है इसके जो बीच का डिस्टेंस होता है यही 40 इंच का होता है। आप थोड़ी सी डायरेक्शन को कम करके, थोड़ी सी ffd को कम करके साइज को अपने अकॉर्डिंग मेंटेन कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने समझाया आपको कि Lateral view kese krte hai, जिसमें कैसेट का साइज़ आपका 18 by 24 centimetre, I think आठ ओ बाई दस का कैसेट का साइज़ होना चाहिए। इसके साथ साथ एनाटॉमी ऑफ Elbow joint है, पूरी की पूरी एनाटॉमी आपके सामने लिखी हुई है, एक इमेज क्लियर कर सकते हैं। देन Lateral projection में क्या पोजीशनिंग होनी चाहिए, ये आपकी एक्सरे टेबल कोच है, जस्ट इसके बगल में एक टेबल हो, टेबल के जस्ट बगल में आपको बैठाना है। पेशेंट का जो राइट हैंड है, अगर राइट में फ्रैक्चर है इसके टेबल के ऊपर होना चाहिए, अगर ये लेफ्ट में ये फ्रैक्चर है तो इसे जस्ट अपोजिट करके लेफ्ट वाला पार्ट है वो पूरा का पूरा इधर होना चाहिए। इसके ffd बीच में 40 इंच या हम 36 38 ffd ले सकते हैं। देन ये एक्सरे ट्यूब से जो इसके बीच की दूरी है इसे ही ffd कहते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है फोकल फिल्म डिस्टेंस। इसके बाद जो भी पोजीशनिंग एंड पेशेंट है सेम है, आपका 90 डिग्री का कोण हो और इसके साथ साथ पूरा जो पार्ट है ये पूरा का पूरा एरिया पूरा का पूरा सेम लेवल में हो और ये एक दूसरे के अपोजिट ना हो, lateral epicondyle and medial epicondyle पूरी की पूरी सुपरइम्पोज्ड हो।
इसके बाद ffd आपकी 40 इंच factor में 55 के पी एट हंड्रेड एम ए की मशीन पे दे सकते हैं और एम एच टेन दे सकते हैं। और या तो आप जिस जगह वर्क कर रहे हैं तो अपने थिकनेस अकॉर्डिंग जिसमें आपका एकदम फिट एक्सरे आ रहे हैं वह आप फैक्टर को रख सकते हैं। Then direction and centering point lateral epicondyle humerus के एंड पे, इसके साथ एसेंशियल इमेज करेक्टरिस्टिक पूरी की पूरी आपकी ह्यूमरस का third part and radius and ulna का थर्ड पार्ट पूरा इंक्लूड होना चाहिए। Then radiological consideration में अलारा का जरूर यूज करें, टाइम का ध्यान रखें, डिस्टेंस का ध्यान रखें और शील्डिंग का ध्यान रखें। ये थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं एक नए टॉपिक में नए सिरे के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।